नमस्कार। जब आप अक्यूज्ड होते हैं तो आपके पास अदालत में बहुत सारे ऑप्शंस नहीं होते हैं और यही कुछ हो रहा है Arvind Kejriwal और KKavitha के साथ। तेलंगाना की मुख्यमंत्री की बेटी KKavitha और Arvind Kejriwal दोनों लोग एक ही मुकदमे में, एक ही आरोप में जेल में हैं। लिकर पॉलिसी को लेकर के जो केस चल रहा है उसी में ये दोनों लोग जेल में हैं और दोनों लोग अपने अपने तरीके से दलील दे रहे हैं अदालत में कि हमें क्या-क्या सुविधा मिलनी चाहिए। आज जो ताजा मामला आया वो KKavitha का आया। KKavitha के वकील ने दलील दी कि सीबीआई जिस तरीके से पूछताछ कर रही है या ईडी जिस तरीके से पूछताछ कर रही है वो तरीका ठीक नहीं है और अक्यूज को ये अधिकार है कि वो जैसा चाहे वैसा ही जवाब दें। सीबीआई के हिसाब से जवाब देने का राइट नहीं है इनके पास, बल्कि ये अधिकार जो है वो अक्यूज्ड के पास है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट और एक केस के हवाले से पंकज बंसल के सुप्रीम कोर्ट बनाम पंकज बंसल के हवाले से एक आर्गुमेंट किया कि उस केस में ऐसा हुआ था। राउज एवेन्यू कोर्ट ने इस दलील को नहीं माना। उनका यह कहना था कि जो कुछ भी सवाल सीबी या ईडीआई KKavitha से कर रही हैं उन सवालों का उनको जवाब देना है। ऐसा नहीं हो सकता है कि KKavitha से सवाल पूछा जा रहा है आम पे और KKavitha जवाब दे इमली पे। अब ये तर्क देखिए KKavitha के वकील का, वो ये कह रहे हैं कि नहीं, सवाल आम पूछा जा रहा है और उत्तर इमली देने का अधिकार KKavitha को है। मतलब KKavitha जैसा चाहें वैसा ही वो उत्तर दें। सवाल इमली के बारे में हो तो वो आम के बारे में जवाब दें, सवाल आम के बारे में हो तो वो इमली के बारे में जवाब दें। अब ये जो आर्गुमेंट है उसको आज राउज एवेन्यू कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया और जुडिशियल कस्टडी को बढ़ाने की मांग हुई थी और वो 23 अप्रैल तक बढ़ा दी गई है। KKavitha की जुडिशियल जो कस्टडी है उसको बढ़ा दिया गया है। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने ये डिमांड किया था और उस डिमांड को कोर्ट ने मान लिया है। इसके पहले आपको मालूम होगा कि Arvind Kejriwal ने कहा कि हर दिन हमें मिलने के लिए 5 वकील हमसे मिल सकें और प्रत्येक दिन वकीलों की मुलाकात की डिमांड की थी Arvind Kejriwal ने। लेकिन उस पर भी कोर्ट ने कहा कि साहब ये ऐसा नहीं हो सकता है कि एक केस में एक अपने एक्यूज्ड के लिए एक नियम लागू करें और उसी उसी से मिलता जुलता किसी केस में दूसरे एक्यूज्ड के लिए दूसरा नियम लागू करें, ये नहीं हो सकता है। तो जो जेल मैनुअल है उसके हिसाब से आप एक सामान्य कैदी हैं, आप मुख्यमंत्री हैं दिल्ली की जनता की निगाह में, लेकिन जेलर की निगाह में या जेल मैनुअल की निगाह में आप एक सामान्य कैदी हैं। तो सामान्य कैदी को जितने अधिकार मिलते हैं जेल में वो सारे अधिकार आपको मिलेंगे। अब आप कहें कि आपके लिए वहां पर चांद तोड़ के ले आया जाए तो ये मुमकिन नहीं है। ये आपको ये सोचना पड़ेगा, आप aam aadmi party के नेता हैं तो आपको आम आदमी के तरह ही व्यवहार करना चाहिए। Arvind Kejriwal की परेशानी ये हो गई कि Arvind Kejriwal ने कहा तो था कि आम आदमी की जीवन शैली हमारी रहेगी, हम कभी उस तरह के ऐशो आराम वाली जिंदगी को नहीं अपनाएंगे, लेकिन आपने देख लिया है कि Arvind Kejriwal ने पिछले दस वर्षों में अपनी जीवन शैली को कहां पहुंचा दिया। तो अब Arvind Kejriwal के लिए जेल में परेशानी हो रही है, इसलिए वो अलग-अलग पैंतरे अपना रहे हैं। कभी कहते हैं हमसे मुलाकातियों की संख्या बढ़ाई जाए या कौन मुलाकाती होगा, ये Arvind Kejriwal फरमान सुना रहे हैं। अदालत ने उनकी बात को नहीं माना और अदालत ने कहा कि आपके हिसाब से जेल मैनुअल में परिवर्तन नहीं होगा, आप जो कुछ भी डिमांड करेंगे उसकी पूर्ति नहीं की जा सकती है। जो आपकी जस्टिफाइड डिमांड है उसकी पूर्ति अदालत जरूर करेगी। जस्टिफाइड डिमांड उनकी थी कि हमको जेल में खाने की क्या-क्या सुविधा होगी, या उन्होंने मांगा नहीं भी था तो भी अदालत ने कहा एक बड़ा दिल दिखाते हुए कि भाई मुख्यमंत्री रहे हैं तो इनको खाने पीने की जो सुविधा है वो घर से खाना इनको अलाउ कर दिया गया, अदरवाइज इनको जेल का ही खाना खाना पड़ता, लेकिन घर से खाना अलाउ कर दिया गया। चार पांच लोगों के मिलने की अनुमति हो गई, उसमें अब इनके परिवार के सदस्य थे थे और एक दो लोग जिनके बारे में इनको कहा गया कि आप नाम दीजिए, उसमें उन्होंने दो लोगों का नाम दिया, उसमें एक संदीप पाठक भी हैं और एक दूसरे मित्र भी हैं, तो पांच लोगों का नाम दिया गया मुलाकाती में, अब वही लोग मिलेंगे। ऊपर से यह दलील दी गई थी कि नहीं और मुलाकातियों की संख्या बढ़ा दी जाए, हम अपने वकीलों से मिलना चाहते हैं और हर दिन हमको पांच वकील मिलने की अनुमति दी जाए, उसको कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया। अब इस इस तरह की दलीलें आ रही हैं। के कविता के वकील कह रहे हैं कि के कविता के मन में जो उत्तर आता है वही उत्तर वो देंगी और सीबीआई या ईडी इसके लिए बाध्य नहीं कर सकती है कि जैसा उत्तर वो चाहते हैं वैसा के कविता उत्तर दें। अब सवाल है कि सीबीआई कह रही है कि हम जो सवाल पूछ रहे हैं उस सवाल का क्या उत्तर होना चाहिए, वो उत्तर वो नहीं दे रही हैं। जो हम जानने की कोशिश कर रहे हैं उसका उत्तर वो उस तरह से नहीं दे रही हैं, उत्तर कुछ और दे रही हैं। इसीलिए इनको जुडिशियल कस्टडी में रखा जाए और इनकी जुडिशियल कस्टडी को बढ़ाया जाए। अदालत ने सीबीआई के दलील को स्वीकार कर लिया राउज एवेन्यू कोर्ट ने, और उनके जुडिशियल कस्टडी को 23 अप्रैल 2024 तक उनके जुडिशियल कस्टडी को बढ़ा दिया है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि लिकर केस में ही ये जो दोनों एक्यूज्ड हैं वो अपने अपने तरीके से कोर्ट को आ, समझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कोर्ट नहीं मान रहा है। देखिए, सवाल यह है कि आपको अगर ये आ, लगने लगे कि आप कुछ खास व्यक्तित्व हैं और खास कैटेगरी की आपको सुविधा मिले, तो ऐसा कोर्ट में मुमकिन नहीं है। और कोर्ट कम से कम इस मामले में बिल्कुल निरपेक्ष होकर के सारे फैसले सुना रही है। उधर आज सुप्रीम कोर्ट ने Arvind Kejriwal को कोई रिलीफ नहीं दिया। ये जरूर हुआ कि ईडी को नोटिस भेजा है सुप्रीम कोर्ट ने और कहा है कि आप अपना जवाब दाखिल कीजिए, क्योंकि Arvind Kejriwal जेल से रिलीफ चाहते हैं, जेल से रिलीज भी चाहते हैं, रिलीफ भी चाहते हैं और रिलीफ उनका रिलीफ से मतलब है। और आज महत्वपूर्ण सुनवाई थी, लेकिन उनको आखिरी सप्ताह में सुनने की बात हुई है। उधर राउज एवेन्यू कोर्ट ने 23 अप्रैल तक उनका जो जुडिशियल कस्टडी है वो बढ़ा दिया है। अब सुप्रीम कोर्ट अप्रैल के आखिरी सप्ताह में जाकर के जब ईडी का रिप्लाई आएगा तब जाकर के Arvind Kejriwal के रिलीज पर सुनवाई करेगा। मतलब यह है कि पूरा अप्रैल का महीना संभवतः Arvind Kejriwal जी को जेल में ही गुजारना पड़ेगा और अभी कैंपेन दिल्ली का चल रहा है। मुश्किल है कि इस कैंपेन में Arvind Kejriwal बाहर आकर के aam aadmi party को कुछ मदद कर सके। अब देखते हैं अप्रैल के आखिरी सप्ताह में क्या होता है। तो अब KKavitha को 23 अप्रैल तक जुडिशियल कस्टडी में रहना है और Arvind Kejriwal की तो अभी सुनवाई होनी है। देखिए आगे क्या होता है। नमस्कार।